हेलो दोस्तों, तो झारखंड के सारे जो गवर्नमेंट जॉब है उनका अगर आप तैयारी करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी रहने वाला है। बहुत सारे नए नियम कायदे लाए गए हैं, तो वीडियो के ऊपर जो लिखा हुआ सब चीज़ है वो अंग्रेज़ी में रहेगा, लेकिन मैं बोल हिंदी में रहा हूँ ताकि आप दोनों लोगों को समझ में आ जाए, जो हिंदी वाले, जो अंग्रेज़ी वाले, जो हिंदी उतना नहीं समझ पाते शुद्ध हिंदी, क्योंकि जो नोटिफिकेशन वगैरह सरकार ने दिया है वो कुछ ज़्यादा ही शुद्ध हिंदी में लिखा हुआ है, तो पढ़ने में थोड़ी सी समस्या आ रही है, तो इसलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। देखिए, बहुत सारे नए नियम कायदे लाए गए हैं जो कि बेसिकली आपके JSSC वाले पोस्ट में ज़्यादा लगेंगे, क्योंकि ग्रुप सी और ग्रुप डी का जितना पोस्ट है सारे के ऊपर ये लागू होता है, और इसका बेसिकली ज़्यादातर जो बहाली लिया जाता है वो JSSC के माध्यम से ही लिया जाता है, तो उसमें ये जो है आपका नया नियम कायदा लगेगा। देखिए, सबसे पहले जो आ रहा है कि टेंथ और ट्वेल्थ पास, इसके ऊपर बहुत कंफ्यूजन हो रहा है कि टेंथ भी पास करना पड़ेगा, ट्वेल्थ भी, दोनों रहना चाहिए या कोई एक से चल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहला तो जो अनरिजर्व कैटेगरी के लोग हैं, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी के लोग, उन पे ही केवल ये वाला नियम लग रहा है टेंथ ट्वेल्थ पास वाला। जो भी अगर आप कोई भी आरक्षण का लाभ ले रहे हैं, यानी कि अगर आप एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं या ईडब्ल्यूएस भी हैं, किसी तरह का आरक्षण का अगर आप लाभ ले रहे हैं तो आपको इससे कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप टेंथ या ट्वेल्थ कहीं से भी किए हो आपको कोई टेंशन नहीं होगा, क्योंकि अगर आपका मान लीजिए कि एसटी का आपका बना हुआ है, ठीक है, अगर आप एसटी का सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो उसमें तो पहले ही आपको ये प्रूफ भी करना पड़ता है कि आप झारखंड के रहने वाले, क्योंकि बाहर से जो भी एस सी एस टी वाले लोग आएंगे उनको तो यूआर से फाइट करना होता है, तो इसीलिए उनका तो यहाँ पे कोई एप्लीकेबल है नहीं। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं, मतलब जनरल कैटेगरी वाले हैं, आपको कोई कास्ट सर्टिफिकेट आपका वगैरह नहीं बनता, तब है कि आपको या तो टेंथ या तो ट्वेल्थ दोनों में से कोई एक चीज़ आपको झारखंड के किसी स्कूल या कॉलेज से पास होना चाहिए, तब आप इसका फॉर्म भर पाएंगे। देखिए, पहले क्या होता था कि स्थानीय प्रमाण पत्र ये सब लिया जाता था, उससे बहुत सारा समस्या होता था कि प्रमाण पत्र बनाने में जो है बहुत सारी दिक्कत आ रही थी, तो इसकी वजह से ये थोड़ा सा एक अच्छा नियम है यूआर के ऐसे कैंडिडेट्स के लिए जो कि टेंथ या ट्वेल्थ यहाँ से पास किए हुए हैं, झारखंड से पास किए हुए हैं, तो उनको इसका जरूरत पड़ेगा। अगर आप S C S T O B C से या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं तो आपको इस नियम के बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर आपके पास बना हुआ है आपका सर्टिफिकेट। तो अगर सर्टिफिकेट नहीं भी बना हुआ है तब फिर है आपको यूआर में घुसना पड़ेगा और फिर वहां से है कि आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि टेंथ या ट्वेल्थ दोनों में से कोई एक का सर्टिफिकेट आपके पास हो जो झारखंड के स्कूल या कॉलेज का हो, ठीक है, एक का ही जरूरत। अब देखिए, सबसे ऊपर जो टेंशन हो रहा है वो लैंग्वेज वाले के ऊपर हो रहा है। देखिए, लैंग्वेज में क्या होता है कि एक पेपर आपका तो होता है हिंदी इंग्लिश का, तो पहले क्या होता था कि उसमें तीस परसेंट आपको लाना पड़ता था हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तभी जाकर के आप क्वालिफाई कर पाते थे, इसका नंबर नहीं जुड़ता था पेपर वन का। लेकिन अब क्या है कि हिंदी इंग्लिश दोनों मिला करके आपको तीस परसेंट लाना है, तो ये काफ़ी आसान बना दिया गया है। दूसरा, एक मैंडेटरी लोकल लैंग्वेज का पेपर होता है जिसको चिन्हित भाषा बोला जा रहा है, जो कि मेरिट में भी काउंट किया जाता है, उसमें आपको तीस परसेंट ऐसे क्वालिफाइंग तो लाना ही है, प्लस आपका जो मेरिट बनेगा उस मेरिट में भी इस लैंग्वेज पेपर का काउंट किया जाएगा। और फिर जीएस का जो आपका तीस परसेंट इसमें मिनिमम आपको लाना है, और प्लस इसका भी जो नंबर होगा वो मेरिट में आपका जुड़ता ही है। तो लोकल लैंग्वेज में देखिए उर्दू, बंगाली, संथाली हो, नागपुरी, उड़िया, इस तरह के जो भी आपके लोकल लैंग्वेज है वो इसमें इंक्लूड किया गया है। लेकिन दिक्कत यहाँ पर क्या हो रही है कि हिंदी और संस्कृत दोनों को हटा दिया गया है, जबकि उर्दू को रखा गया है। तो हिंदी जो कि हमारी ऑफिशियल झारखंड की भाषा है, झारखंड स्टेट की ऑफिशियल भाषा है, राजकीय भाषा जिसको बोलते हैं, वो हिंदी है, तो हिंदी को नहीं रखा गया है और उर्दू को रखा गया है। इसके पीछे क्या तर्क हो सकता है, क्या रीजन हो सकता है, अगर आपको कुछ पता है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि जो हमारी राजकीय भाषा है उसको हटा करके उर्दू को रखना, ये कहाँ का लॉजिक बनता है, मतलब उर्दू कहाँ से हमारी लोकल लैंग्वेज बन गई और मतलब ठीक है, अगर आपको ट्राइबल लैंग्वेज रखना था तो ट्राइबल लैंग्वेज तो फिर भी इंसान सीख लेगा, लेकिन यार उर्दू वालों को यहाँ पर क्यों छूट दे रहे हो? जब अगर रखना है तो हिंदी उर्दू दोनों को रखो या फिर उर्दू ही हटाओ। तो इसके ऊपर थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्सी होगा, मे बी मामला कोर्ट वगैरह में बिल्कुल जाएगा और इसके ऊपर सरकार कोई जवाब नहीं भी दे पाएगी। अभी कुछ भी बोल ले, लेकिन उनके पास इसके, इसका तो कोई जवाब नहीं होगा कि उर्दू कैसे रह गया और हिंदी कैसे हट गया। तो इसके ऊपर जरूर बवाल होने वाला है। एक तरह से समझ लीजिए कि सरकार का पल्ला झाड़ने का एक रास्ता मिल गया उनको कि अब बहाली निकालना नहीं पड़ेगा, कोर्ट में जाकर के फंसेगा। खैर जो भी रीज़न हो, हम लोग को उसमें नहीं पढ़ना, हमको बस यहाँ पर नियम समझना है। तो अगर आप, आप कोई लोकल लैंग्वेज को समझते हो तब तो आपके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नागपुरी हो, संथाली, ये सब आप, अगर आप जानते हो और एटसेट्रा लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें और भी बहुत सारी भाषाएँ हैं, वो पूरा एक ऑफिशियल लिस्ट है, आपको झारखंड के वेबसाइट पे जाकर के मिल जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हो। उसमें बस एक बंगाली, उर्दू ये सब देख करके मुझे थोड़ा सा पर्सनली झारखंड का निवासी होने के नाते मुझे ये दोनों लैंग्वेज को यहाँ देख करके और हमारी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो राजकीय भाषा है, वो नहीं देख करके मुझे थोड़ा सा दुख हुआ। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, ज़िंदगी ऐसा होता रहता है। और बस एक अच्छी बात जो है इस सारे नियम कायदे में वो ये है कि एक सिंगल एग्जाम लिया जाएगा हर लेवल पर। मतलब एक टेंथ लेवल पर एग्जाम होता है, एक ट्वेल्थ लेवल पर होता है और एक ग्रेजुएशन लेवल पर, जिसको स्नातक बोलते हैं हिंदी में। इन तीन लेवल पर एग्जाम होता है, आपको पता ही होगा ग्रुप सी डी दोनों में। तो देखिए अब होगा क्या कि हर एक का, जैसे ग्रुप डी का जो एग्जाम होगा उसमें केवल एक एग्जाम होगा, केवल एक रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद सीधे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जो ट्वेल्थ लेवल पर इंटरमीडिएट वाला जो होता है वहाँ पर भी वही होगा, सिर्फ एक एग्जाम आपको देना है। प्री मेंस वाला खेल खत्म हो गया, यहाँ पर सिर्फ एक मेंस एग्जाम होगा। और सीजीएल में यानी कि ग्रेजुएट वाला लेवल पर भी वहाँ पर आपका सेम होगा कि वहाँ पर आपको बस एक एग्जाम देना है, एक एग्जाम पास करिए और अच्छा रैंक लाइए और उसके बाद फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। और टाइपिंग वगैरह लेकिन होते रहेगा, ध्यान रखिएगा। और टाइपिंग में एक और चेंज लाया गया है कि पहले जो हिंदी का टाइपिंग अनिवार्य रहता था जिसमें कि थर्टी वर्ड पर मिनट का टाइपिंग करना रहता था, अब उसको पच्चीस वर्ड्स पर मिनट कर, कर दिया गया है दस मिनट के लिए। तो इसमें भी थोड़ा सा छूट दिया गया है जो कि ऑल इंडिया लेवल पर क्या कि ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट ही लिया जाता है, तो यहाँ पर भी ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट कर दिया गया है हिंदी टाइपिंग में। तो टाइपिंग तो खैर वो आपका जो मेन्स एग्जाम है उसके बाद ही हो जाएगा, प्री मेन्स खत्म हो गया, अब खाली मेन्स बचेगा। तो ये एक अच्छा था। इसका रीज़न देखिए ये है कि हालांकि इससे गुणवत्ता पर थोड़ा सा असर तो पड़ेगा, लेकिन एग्जाम प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाएगा। बीच में जो एक्स्ट्रा टाइम खींच जाता था प्री मेंस होते होते आपका तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल यही चलते रहता था, वो नहीं होगा। कम से कम एक एग्जाम होगा, फिर सीधा डीवी होगा, टाइपिंग होगा, खेल खत्म हो जाएगा। उसके बाद जिसका बहाली होना है हो जाएगा। तो ये सिर्फ और सिर्फ एक मुझे अच्छा चीज़ लगा। बाकी ये लैंग्वेज वाला से मैं तो असंतुष्ट हूँ। और देखिए बाकी अब कोर्ट वगैरह में जाता है नहीं जाता, मुझे तो लगता है जाना चाहिए, लेकिन अब देखिए क्या होता है। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि इसका रीज़न क्या हो सकता है यहाँ उर्दू रखने का, जरूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।